नमस्कार, मैं कपीश भल्ला और आप देख रहे हैं UDAIPUR KHABAR। मतदाताओं को रिझाने के लिए चलते राजनीतिक चुनावी दंगल के दौरान हर राजनीतिक पार्टी का प्रत्याशी राजनीतिक मंचों से कुछ ऐसे वादे आम जनता से कर बैठते हैं, जिसको लेकर वह अपने पाँच साल के कार्यकाल में विपक्ष की भूमिका अदा कर रहे राजनीतिक पार्टी के नेताओं के द्वारा किए जाने वाले घेराव के तहत घिरे हुए रहते हैं। उसी के तहत आज वार्ड 50 कांग्रेसी पार्षद गौरव प्रताप के नेतृत्व में स्मार्ट सिटी के कार्यालय के बाहर धरना प्रदर्शन करते हुए कांग्रेसी कार्य के कार्यकर्ताओं ने शहर की आम जनता से स्मार्ट सिटी द्वारा किए गए 24 घंटे पानी देने के वादे को याद दिलाया। धरने के दौरान कांग्रेसी पार्षद गौरव प्रताप के साथ पूर्व सहव्रत पार्षद बतुल हबीब, मदन बाबरवाल, पूर्व सेवादल अध्यक्ष कौशल आमेटा, ओबीसी जिला अध्यक्ष राजेश दया, सुरेश ओदिच, सुरेश दया, गणेश चंद्र शर्मा, महिमा चुग, चिराग शर्मा, सीमा पंचोली के साथ कई महिला और पुरुष कार्यकर्ता मौजूद रहे। विभिन्न वार्डों से आए युवा कांग्रेसी कार्यकर्ताओं और कांग्रेसी कार्यकर्ता मौजूद रहे। स्मार्ट सिटी के बाहर बैठे कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने स्मार्ट सिटी की विफलता और नाकामियों को लेकर कई देर तक स्मार्ट सिटी कार्यालय के बाहर बैठकर नारेबाजी भी की। वहीं शहर की माता और बहनों के रोजमर्रा जीवन में काम आने वाले पानी की समस्या को लेकर जिस पानी की आवश्यकता होती है वह ना तो आवश्यकता के अनुरूप दिया जा रहा है और और जो कुछ पानी घरों में सप्लाई किया जा रहा है वह भी दूषित और गंदा सप्लाई किया जा रहा है। शहर की इसी गहन समस्या को लेकर स्मार्ट सिटी के जिम्मेदार अधिकारी दिनेश पंचोली से वार्ता कर अपने किए शहरजन से वादे को निभाना व शहर में 24 घंटे पानी सप्लाई के साथ ही स्वच्छ पेयजल देने की बात कही। दृश्य बना रही है उदयपुर शहर में, उसको लेके किस तरीके से आप देखते हैं और किस प्रकार का यह धरना है?
बहुत बड़ा दुर्भाग्य है उदयपुर शहर का। झीलों की नगरी में पेयजल के लिए, स्वच्छ जल के लिए, नियमित जल के लिए, नित्य दिन जल के लिए प्रातःकाल में जल आपूर्ति जो सदियों से होती आ रही थी उदयपुर में, आज माताएँ बहनें इतनी परेशान है हमारी, उस आपूर्ति का समय बदल दिया गया है। कहीं बारह से एक दिन में जल आपूर्ति होती है, कहीं शाम को पाँच से छः जल आपूर्ति होती है, वो भी नित्य दिन नहीं हो रही है। आप देखेंगे तो कई क्षेत्रों में सप्ताह में तीन दिन ही पेयजल आता है। हमारा यही मांग है कि पेयजल कम से कम जो 24 घंटे के वादे स्मार्ट सिटी कर रही थी और भव्य आतिशबाजी सूरजपुर चौराहे पे की गई थी, उन सभी पदाधिकारियों से हम सब बच्चे, सब युवा साथी, सब वृद्धगण, माताएँ ये सवाल कर रही हैं कि उन आतिशबाजियों का हर्जाना उन्हें भुगतना पड़ेगा, ये पाप का कर्ज उन्हें चुकाना पड़ेगा। जो पानी के लिए जनता को तरसा रहे हैं उनसे बड़ा पापी कोई नहीं हो सकता है। और जो भव्य आतिशबाजी की गई थी और जो ओपन पहनाए गए थे इनके तथाकथित पूर्व विधायक जी को, उनसे भी हम सवाल करते हैं कि क्या इसी दिन के लिए स्मार्ट सिटी का ये बहुत बड़े भव्य आतिशबाजी करके और हमारे परेशान किया गया था। आज स्मार्ट सिटी आने के उपरांत हैंडपंप हो, बोरिंग हो, सीवरेज हो, किचन हो, हर जगह माताएँ बहनें परेशान हैं, हैंडपम्प में गंदा गंदा पानी है, आपके बोरिंग में दूषित पानी आ रहा है, हमारे पास नित्य पेयजल नहीं है, स्वच्छ पेयजल नहीं है। इन्हीं के चलते हम सब युवा साथी माताओं के साथ, हमारे दिग्गजों के साथ, वरिष्ठों के साथ यहाँ धरने पर बैठे हैं। हमारी यही मांगे हैं कि जल्द से जल्द पेयजल का समय बदला जाए, प्रतिदिन सब प्रातःकाल का किया जाए। अगर ऐसा नहीं किया गया तो धरने के बाद जल्द ही जैसा भी जनता का आदेश होगा, हमारे साथियों का, दीदू का आदेश होगा, हम आमरण अनशन पर भी बैठेंगे।
देवास नदी की योजना चालू की गई, पत्थर के पत्थर रखे गए, उसके बाद भी आज झीलों की स्थिति है पाँच पाँच सात सात फीट खाली हो चुकी है, बरसात नहीं आ रही है। अधिकारी कह रहे हैं कि जब पानी नहीं है तो कहाँ से देंगे, ऐसे में आप क्या करेंगे?
देखिए, बहाने करने को बहुत कुछ है, सेवा करने वाले की नीयत होनी चाहिए। पिछले चार साल जब लबालब शहर की झीलें थी तभी लोग कहाँ गए थे, और 25 साल से बोर्ड लेकर बैठने वाले जो सीवरेज की बातें कर रहे हैं, सीवरेज का ठेका किसको दिया गया, किसके बोर्ड में दिया गया, किसने सीवरेज के ठेके को पिछोला में जोड़ा, तब भी हमने विरोध किया था। किसने पिछोला में सीवरेज के अंदर छोड़ा है, किसने वादा किया था कि 24 घंटे पानी आया जाएगा। और अभी भी मैं आपको बता दूं, न तो कभी ऐसा हुआ है न होगा। झीलें अभी भी लबालब होने की स्थिति में है, जल झीलें बनेंगी, एकलिंगनाथ का आशीर्वाद बना रहेगा। परंतु एक बहाने लेकर और ये वार्ता कर रहे हैं, हम पिछले चार साल का हिसाब मांगना है, हम पिछले महीने का हिसाब मांगने नहीं आए। इसलिए मेरा कहना है बहानों से ऊपर उठे हैं विधायक महोदय, इनके जो ट्रिपल इंजन की सरकार लेके बैठे हैं, बोर्ड प्रदेश में और केंद्र में जो बड़ी बड़ी डिंगे आते थे, तो पैंतीस हजार का आशीर्वाद देकर जिन्होंने स्थापित किया है विधायक जी को, बोर्ड को, महापौर को, उप महापौर जी को, इनके लोक लोकसभा जी को और इन सब के अन्नदाता महामहिम गुलाब चंद कटारिया जो आज राज्यपाल का दर्जा रखते हैं, अगर वो अपने क्षेत्रवासियों को पानी नहीं पिला सकते हैं तो मेरा मानना है उनको आज के आज इस्तीफा देना चाहिए और पंजाब से आकर अपने घर में कीर्तन करने चाहिए।